हिंद दोस्तों, तो आज हम फिर से एक इंपॉर्टेंट वैकेंसी लेकर के आए हैं जो कि teachers Recruitment से जुड़ी हुई है। और यहाँ पर आपको PRT और टीजीटी के पोस्ट पे परमानेंट बेसिस पे वैकेंसीज देखने को मिलेगी, जो कि एफबीपीएच स्कूल से आ रही है। और ये फरक्का बैरेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत एक स्कूल है, उससे ये वैकेंसी आ रही है, जो कि आपके वेस्ट बंगाल से ये वैकेंसी होगी, ठीक है। लेकिन ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और पे लेवल सिक्स की और पे लेवल सेवन की पोस्ट होने वाली है। और ये वैकेंसी की विश्वसनीयता आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले आपने देखा होगा हमारे चैनल पे भी और वैसे भी न्यूज़ देखा होगा कि SSC selection post phase 12 की रिक्रूटमेंट नोटिस अभी आउट की गई थी, उसी के अंतर्गत ये सारे पोस्ट भी आ रहे हैं। तो एसएससी ही इसके भी एग्जाम कंडक्ट कराएगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ही इसकी चयन प्रक्रिया होनी है। इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स देखेंगे, क्या कुछ पोस्ट हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एज लिमिट क्या रहने वाली है और बाकी जानकारी सब कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो देखिए, ये एसएससी की तरफ से ये नोटिस आउट की गई थी छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस को, advertisement number phase twelve twenty twenty four selection post. ये आपने देखा होगा। इसमें बहुत सारे पोस्ट थे, जैसा कि हमने आपको लास्ट टाइम बताया था, ठीक है। तो एक बार पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं कि आप कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जो कि छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस यानी छब्बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से लेकर अठारह मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और जो बाकी डिटेल्स हैं आप उसको आराम से देख सकते हैं, ठीक है। और date of CBT six to eight में टेंटेटिव रखा गया है। और बाकी जो फीस के लिए जो डेट वगैरह है वो सारी चीज़ें आप इसको एक बार देख लें। तो देखिए, ये रहा वो पोस्ट जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो इस नोटिफिकेशन को आपने देखा होगा इससे पहले, ठीक है। तो इसमें देखिए पोस्ट नंबर तीन सौ छः पे देखें आप, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो कि ईस्टर्न रीजन से जुड़ा हुआ है, तो रीजन वाइज डिवाइडेड हैं सारी वैकेंसीज। तो इसमें ईस्टर्न रीजन में आपको ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की ये पोस्ट आपको दिख रही होगी, ठीक है। डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो देखिए Farakka barrage project, department of water resources जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की है, river development and Ganga rejuvenation, ठीक है। इसमें आपकी वैकेंसी आई हुई है और इसमें आपसे क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन एंड अबव मांगा जा रहा है। इसके बारे में डिटेल्स देखेंगे, डिटेल क्वालिफिकेशन क्या है वो भी अभी देखेंगे। और ये पे लेवल सेवन का पोस्ट होने वाला है आपका, ठीक है। तो ये पे लेवल सेवन का पोस्ट होने वाला है जिसमें बेसिक पे आपकी फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ होती है। इसमें पाँच पोस्ट हैं टोटल, जिसमें आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। इसके बाद इसी के नीचे पोस्ट नंबर तीन सौ आठ में आप देखें, ये भी ईस्टर्न रीजन की वैकेंसी है और यहाँ पर प्राइमरी टीचर की वैकेंसी आ रही है, ठीक है। तो प्राइमरी टीचर के पोस्ट पे यहाँ पर रिक्वायरमेंट है और ये लेवल सिक्स का पोस्ट होने वाला है, जिसके लिए एज लिमिट अठारह से तीस साल रखी गई है और सेम डिपार्टमेंट के अंदर ये भी वैकेंसी है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हायर सेकेंडरी यानी टेन प्लस टू मांगा जा रहा है विद बी एड वगैरह, ये सारी जानकारी अभी आपको देखने को मिलेगी। तो चार पोस्ट आपकी इसमें भी है, ठीक है। तो ये छोटी वैकेंसी है बट सेंट्रल गवर्नमेंट के एसएससी के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है और अच्छी वैकेंसी है। इसके बारे में डिटेल्स और बहुत सारे पोस्ट है। तो अगर आपने नॉर्मल ग्रेजुएशन कर रखा है या ट्वेल्थ कर रखा है और एज लिमिट आपकी कम है, अभी आप एज आपकी थर्टी के अंडर है, तो आप इसमें देख सकते हैं आपके लिए बहुत सारी मल्टीपल पोस्ट पे इस पर वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। सारी वैकेंसीज के बारे में डिटेल्स कैसे देखते हैं वो भी अभी हम एक बार देखेंगे, उसके थ्रू आप जान पाएंगे बाकी जानकारी, ठीक है। तो इसको एक बार आप जरूर चेकआउट करें अपने रीजन वाइज, बहुत सारे पोस्ट आपको इसमें देखने को मिलेंगे अलग अलग डिपार्टमेंट में, ठीक है।
तो देखिए ये हम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट दिख रहा है, ठीक है, तो इसमें आपको सिलेक्ट करना है phase 12 2024 selection post, ठीक है। इसके बाद रीजन सेलेक्ट करना है, तो हमने आपको बताया कि ईस्टर्न रीजन में ये वैकेंसी है और यहाँ पर आप सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सर्च करेंगे तो नीचे आप देखिए यहाँ पे आपको मल्टीपल पोस्ट देखने को मिलेंगे और इस तरीके से आठ पेजेस है। इस आठ पेज में से किसी न किसी एक पेज पे आपको आपकी वैकेंसी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सेकेंड ही पेज पे आपको सबसे पहले प्राइमरी टीचर के पोस्ट पे वैकेंसी दिखेगी। ये रही प्राइमरी टीचर, आप देख पा रहे होंगे यहाँ प्राइमरी टीचर के पोस्ट पे वैकेंसी है, ठीक है, ईस्टर्न रीजन और यहाँ लेवल सिक्स, ठीक है। इसके बारे में डिटेल्स देखना है तो इस आई बटन पे क्लिक करें आप, ठीक है, यहाँ से आप डिटेल देख पाएंगे। तो देखिए इनिशियल प्लेस ऑफ पोस्टिंग के बारे में बात करते हैं तो वेस्ट बंगाल विद ए I S L, तो वेस्ट बंगाल में आपकी सबसे पहली पोस्टिंग होने वाली है। पोस्ट का नेम है प्राइमरी टीचर और जॉब रिक्वायरमेंट और जो आपकी ड्यूटीज़ होंगे वो इस तरीके से होगा। क्लास वन टू फोर्थ के लिए आपको पढ़ाना होगा fbphs school में, ठीक है। इस स्कूल में आपको फर्स्ट टू फोर्थ क्लास के स्टूडेंट्स को पढ़ाना होगा। पोस्ट कोड आप यहाँ पर देख सकते हैं, पोस्ट कोड भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल डिटेल्स की। तो एजुकेशनल डिटेल में देखिए बस टेन प्लस टू चाहिए जैसा कि होता है PRT के लिए, ठीक है। हायर सेकेंडरी टेन प्लस टू आपके लिए चाहिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन, यानी सीनियर सेकेंडरी फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ एंड टू ईयर्स डिप्लोमा जो कि PRT के लिए मैंडेटरी होता है, two years diploma in elementary education from any recognised university और बोर्ड और इंस्टीट्यूट, ठीक है। सेकंड देखिए senior secondary with fifty percent marks and two years diploma, two years diploma education from a recognised university और बोर्ड और इंस्टीट्यूट, और बाकी यही है, ठीक है। ऐसे और और करके आपको यहाँ पर काफ़ी सारे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मेंशन किए हुए हैं, ठीक है। तो इनमें से कोई भी एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। और इसके बाद देखिए आपने टेट भी पास किया हो, ये भी यहाँ पर मैंडेटरी है। Pass in the teacher eligibility test TET conducted by the appropriate government in accordance with the guidelines framed by the National Council for Teachers Education for the purpose, ठीक है। और तो ये आपसे क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है, इसके बारे में आप ध्यान में रखेंगे कि आपने ट्वेल्थ का रखा हो, दूसरा आपने टेट क्वालिफाई कर रखा हो और आ, आपके पास बी एल एड हो, है ना, और इसके बाद आप टेंथ स्टैंडर्ड तक बंगाली सब्जेक्ट पढ़े हो, ठीक है। तो ये आपसे क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है, तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सब्जेक्ट डिटेल्स वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। बाकी डिपार्टमेंट डिटेल्स वगैरह आपको यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। कोई स्किल टेस्ट नहीं होगा। एज लिमिट अठारह से तीस साल है, ठीक है। ग्रुप बी का है पोस्ट, ये नॉन गजटेड पोस्ट है, ठीक है। मेल फीमेल सारे ही अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। और कैटेगरी वाइज वैकेंसी भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सारी जानकारी आप देख लेंगे एक बार। और इसके बाद हम बात कर लेते हैं एक बार टीजीटी। चलिए अब बात कर लेते हैं टीजीटी टीचर्स की, यानी train graduate teacher eastern region, देख सकते हैं आप टीजीटी, ठीक है। तो ये आपको पेज नंबर थ्री पे मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पर phase twelve twenty twenty four selection post और ईस्टर्न रीजन में जैसे सिलेक्ट करेंगे आप तो आपको यहाँ पर पेज नंबर थ्री पे ये देखने को मिलेगी ये वैकेंसी। और यहाँ पे ये देखिए लेवल सेवन का पोस्ट है, ठीक है। तो अच्छी वैकेंसी है, इसके बारे में हम डिटेल्स देख लेते हैं एक बार। तो देखिए पोस्ट नेम है, इनिशियल पोस्टिंग इसकी भी सेम स्कूल में वेस्ट बंगाल में होगी, ठीक है। To teach various subject to the students of middle classes of FBPHS school and evaluation of answer script etcetera, ठीक है। ये आपकी ड्यूटीज़ होने वाली है, स्कूल का नाम ये है। एजुकेशनल डिटेल्स देख लेते हैं।
देखिए ग्रेजुएशन एंड अबव, तो आपने देखा होगा अगर आपने इस सिलेक्शन पोस्ट का नोटिफिकेशन रीड किया होगा तो उसमें तीन सीबीटी टेस्ट हो रहे हैं, ठीक है। जो टेंथ वाले पोस्ट हैं उनके लिए अलग सीबीटी टेस्ट हो रहा है, ट्वेल्थ वालों के लिए अलग हो रहा है, ग्रेजुएशन एंड अबव वालों के लिए जो आपका फर्स्ट ईयर है वो अलग हो रहा है, ठीक है। तो आपको किस तरीके का एग्जाम पास करना होगा उसके लिए पैटर्न आपको उसी नोटिफिकेशन में दिख जाएगा जो अभी हमने दो चार मिनट पहले देखा था। तो उस नोटिफिकेशन में आप जाके देख सकते हैं कि ग्रेजुएशन एंड अबव के लिए आपके किस तरह के टेस्ट होने वाले हैं, सीबीटी टेस्ट, ठीक है। तो अब देखिए एक बार डिटेल देख लेते हैं। ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट और post graduate degree from any recognised university और institute with fifty percent marks in either graduation और post graduation and bachelor of education from any recognised university और इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा हो विद बीएड तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, यानी तो फोर ईयर का आपने बीए और बीएड दोनों जो कंबाइंड है वो कर रखा है आपने, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, या फिर बीएससी या बीएड कर रखा है साथ में चार साल का, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। सेकंड नंबर पे देखिए, ये मैंडेटरी है, होना ही चाहिए आपके पास। टेट भी आपने क्वालिफाई किया हो तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, और क्लास टेंथ तक आपने बंगाली पढ़ा हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो तीन एलिजिबिलिटी रखी गई है, पहला आपके पास ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन हो विद बीएड, दूसरा आपने टेट क्वालिफाई कर रखा है पेपर टू, और तीसरा आपने बंगाली क्लास टेंथ तक पढ़ा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो अच्छी वैकेंसी है। और उसके बाद देखिए ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री, ठीक है। तो इसी तरीके से ये सब्जेक्ट डिटेल्स मेंशन की हुई है, और सब्जेक्ट यहाँ पर क्लियरली मेंशन नहीं किया हुआ कि किस सब्जेक्ट में वैकेंसी है, तो सारे ही अप्लाई कर सकते हैं I think, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट के बारे में डिटेल्स मेंशन नहीं किया हुआ है कि किस सब्जेक्ट में आपकी वैकेंसी है टीजीटी में, ठीक है। पाँच के आसपास वैकेंसी है इसमें, और एज लिमिट वही अठारह से तीस साल होने वाली है। ग्रुप बी का नॉन गजेटेड पोस्ट है ये। और इसके बारे में और चीज़ें देख लेते हैं। नंबर पोस्ट वगैरह आप देख सकते हैं, टोटल आपको यहाँ पर मेंशन किया हुआ है पाँच पोस्ट हैं, ठीक है। और जिसमें जनरल कैटेगरी में तीन वैकेंसी है। इस तरीके से ओबीसी में एक है और ईडब्ल्यूएस में एक वैकेंसी है। तो इस तरीके से ये वैकेंसी है जो कि अभी हमने देखा PRT और टीजीटी की। एक बार मैं आपको एग्जाम पैटर्न भी दिखा देता हूँ, सीबीटी टेस्ट जो आपका होने वाला है उसके लिए, ठीक है। तो हम उसी नोटिफिकेशन पे वापस आ गए हैं जहाँ पे आप ये हमने पहले भी देखा हुआ है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, जब हमने इस एसएससी सिलेक्शन पोस्ट के बारे में डिस्कस किया था। तो यहाँ पे देखिए, जैसा कि हमने बताया कि तीन सेपरेट सीबीटी टेस्ट होंगे जो कि आपके मैट्रिकुलेशन लेवल के, हायर सेकेंडरी के और ग्रेजुएशन लेवल के। तो जो आपका PRT का पोस्ट है उसमें हायर सेकेंडरी लेवल के क्वेश्चंस आने वाले हैं, और ग्रेजुएशन एंड अबव वाला जो टीजीटी का पोस्ट है उसमें आपके इस लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं। पैटर्न सबका सेम ही रहेगा, तो आप पैटर्न एक बार देख लें। जनरल इंटेलिजेंस के पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के लिए, यानी दो मार्क्स का एक क्वेश्चन। जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के लिए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के लिए, और इंग्लिश लैंग्वेज के बेसिक नॉलेज वाले पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के लिए। बस लेवल का आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जो PRT का पोस्ट है उसमें ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चन होंगे, उसके लिए अलग पेपर आएगा, और जो टीजीटी का पोस्ट है उसके लिए अलग पेपर आएगा। समय की बात करें तो सिक्सटी मिनट्स का आपको टाइम मिलेगा, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, पॉइंट फिफ्टी आपके नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है।
ठीक है। और syllabus वगैरह आप देख सकते हैं यहाँ पर सीबीटी टेस्ट के लिए मैट्रिकुलेशन लेवल का आपका syllabus ये है, तो आपको तो चाहिए ट्वेल्थ वाला, ठीक है। तो ten plus two secondary level का ये syllabus होने वाला है, ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, और ग्रेजुएशन एंड अबव लेवल का ये है, ठीक है। तो इसको आप आराम से रीड कर सकते हैं, ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी और बाकी जानकारी आप खुद से रिसर्च कर सकते हैं इसके बारे में कि क्या कुछ और फर्दर प्रोसीजर होने वाला है। मेरा काम था आपको वैकेंसी के बारे में अपडेट देना कि ऐसी कुछ वैकेंसी आई हुई है जो कि आप एसएससी के थ्रू अप्लाई कर पाएंगे इसमें, ठीक है। तो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स आप इसके ऊपर रिसर्च करें, स्कूल की वेबसाइट पे जाएं और वहाँ पर कॉल करें, बाकी जानकारी लें आप। वैकेंसी बिल्कुल जेन्युइन है, आपको अभी हमने दिखाया ऑफिशियल वेबसाइट पे वैकेंसी एडवर्टाइज की गई है, ठीक है। तो सारी जानकारी अभी आपने देख ली होगी। Thank you.